इन दिनों आप सभी लोग ये जरूर सुर्खियों में सुनते होंगे, जाति जनगणना कराई जाए, जाति जनगणना कराई जाए, जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी। तो क्या वास्तव में जाति जनगणना से पक्ष हो या विपक्ष हो, वो अपने मुकाम को हासिल कर पाएगा? परंतु जब जब भी जाति जनगणना की बात उठती है तब भारतीय जनता पार्टी यह कहकर आरोप लगाती है कि हमेशा विपक्ष के लोग जाति की राजनीति, तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं। परंतु क्या वास्तव में अगर ऐसा होता है तो क्या होगा? चलिए आज आपको समझाने का प्रयास करते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है नीरज पंचोली, आप देख रहे हैं नज़र टुडे। विपक्ष के तमाम नेता आरक्षण का एक नया फार्मूला सुझा रहे हैं। अगर यह चल गया तो विश्वनाथ प्रताप सिंह के बाद अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी खेमे में फिर से एक तरह का मोह पैदा हो जाएगा और अन्य जातियां हो सकता है इससे दुखी हो। और यह मुद्दा विपक्ष के कई नेताओं ने सुझाया है कि सरकार 2011 की जनगणना के आंकड़े उजागर करे और जो जाति जितनी संख्या में है आरक्षण में उसको उतनी ही भागीदारी तय की जाए। फिलहाल सामान्य तौर पर ओबीसी को 27 फीसदी, अनुसूचित जाति को 15 फीसदी और जनजाति को साढ़े सात प्रतिशत आरक्षण हासिल हुआ है। कुछ राज्यों में इसे अपने हिसाब से कम या ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं कुछ फेरबदल किया गया है। खासकर ओबीसी वाले हिस्से को कुछ राज्य इसे इस तरीके से लागू करना चाहते हैं। जाहिर है कि देश की सर्वाधिक संख्या पिछड़ा वर्ग की रही है, इसलिए जाति जनगणना के हिसाब से देखा जाए तो हर हाल में आरक्षण में इस वर्ग को अपनी भागीदारी निश्चित रूप से बढ़ने की उम्मीद होगी। यह फार्मूला एक तरह की राजनीतिक चतुराई भी कही जा सकती है। इसमें राज्यों की छोटी-छोटी राजनीतिक पार्टियों के लिए बड़ा फायदा छिपा हुआ है। अगर कांग्रेस और बाकी छोटे दल एकमत होकर लड़ेंगे तो इसका फायदा बेशक उन्हें होगा। ये बात और है कि कई राज्य ऐसे भी है जहां के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत ने तमाम जाति गणितों के बारे में एक तरह से उन सबको धता बता दिया गया है, उन सबको किनारे लगा दिया गया है। यहाँ मोदी मोदी के अलावा किसी भी तरह का दूसरा गणित कामयाब नहीं हुआ है। खैर, फिलहाल केवल पासा फेंका गया है, इसका स्वरूप कितने बड़े स्तर पर सामने आएगा यह अब भी कहा नहीं जा सकता। अगर वीपी सिंह के ज़माने में की तरह आरक्षण पाने या उसके विरोध में या दोनों तरह से आंदोलन शुरू हो जाते हैं तो हो सकता है कि चुनावी राजनीति की दिशा और दशा कोई नया मोड़ ले आए। अभी तो यह तय माना जा रहा है कि Samajwadi party, Bahujan Samaj party, JDU, Rajad जैसे छोटे दल, राजनीतिक दल इस फॉर्मूले को गहन मंथन जरूर कर रहे हैं और इसे लागू करने का भरसक प्रयास कर रहे हैं, लेकिन वे अपने स्तर से जो कुछ कर सकते हैं वह भी अवश्य करेंगे। हालांकि फिलहाल तो जाति जनगणना पर कोई भी विशेषज्ञों के बात अलग-अलग मत में सामने आई है। कोई कहता है कि इस तरह की जनगणना से वर्ग संघर्ष को प्रशक मिल सकता है, जबकि किसी का कहना है कि जाति जनगणना में दरअसल इन जातियों के लिए न्याय की भावना छिपी हुई है। अब देखना यह है कि इस फार्मूले को विभिन्न जातियों और खासकर इसके रहनुमा यानी छोटे राजनीतिक दल इसको कितनी गंभीरता से लेते हैं। अब देखना यह होगा कि तमाम विपक्षी दल और मौजूदा केंद्र सरकार इस पर अपना क्या रुख रखती है, अपना क्या स्टैंड रखती है। परंतु एक बात सार्वभौम है, सार्वजनिक है, जो अभी हमने वीडियो में कही कि कई ऐसे राज्य हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी इतने प्रचंड तरीके से सत्ता में आई है या सत्ता में लौटी है, जहां पर मोदी मोदी सिर्फ एक चेहरे पर चुनाव हुआ है, वहां कोई भी जाति गणित या जाति समीकरण एक तरह से फेल होता नजर आया है। परंतु क्या हो जब केंद्र की सरकार किसी एक वर्ग की हिमायती बनी हो? इसका कारण यही है। बीते दिनों तेजस्वी यादव ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया कि जाति जनगणना की जो आपकी बात है, जो प्रोसेस है, वो कहाँ तक पहुंची, तो उन्होंने इस बात का जवाब देते हुए कहा कि जाति जनगणना के हम पक्षधर हैं और जितने भी चाहे समाजवादी लोग हों, चाहे हर विचारधारा, समान विचारधारा के लोग एक साझा कार्यक्रम के तहत ये मांग करते हैं इस केंद्र सरकार से कि जाति जनगणना हो और जिसकी जितनी भागीदारी उसको उतनी हिस्सेदारी हर एक वर्ग में दी जाए। परंतु क्या सिर्फ ये कह देने भर से हो जाएगा? और अगर ये होता भी है तो कौन सा ऐसा वर्ग होगा जिसके हिस्से संघर्ष आएगा और कौन सा ऐसा वर्ग होगा जिसके हिस्से हो सकता है कि सरकारी महकमों में एक तरह से भर्ती आ जाए। परंतु क्या इन सभी से जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, जो रोज़ के सवाल है, क्या वह थम जाएंगे, क्या वो शांत हो जाएंगे? इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए देखते रहिए NAZAR TODAY। शुक्रिया।